गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, आज हम क्लास फिफ्थ के चैप्टर नंबर फिफ्थ को पढ़ेंगे। सब्जेक्ट हमारा होगा साइंस। चैप्टर का नेम है हमारा चैप्टर फिफ्थ, चैप्टर का नेम है फूड एंड हेल्थ, भोजन और हमारा स्वास्थ्य कैसे रिलेट करते हैं हम एक दूसरे को, कि भोजन से किस प्रकार हमारी हेल्थ बढ़ती है, हमें किस टाइप का भोजन करना चाहिए, हमारी हेल्थ कैसी होनी चाहिए। इसमें हम पढ़ेंगे न्यूट्रिएंट्स ऑफ फूड्स, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट हो गया, protein, fats, vitamins, minerals, roughage, water. Second है बैलेंस डाइट क्या होनी चाहिए हमारी, एक्सरसाइजेस क्या होनी चाहिए, और रेस्ट एंड स्लीप, कितना हमें रेस्ट करना चाहिए और कितना हमें स्लीप करना चाहिए। Food provides energy for growing and repair of body. जो फ्रूट फूड होता है, भोजन होता है, वो हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है किसके लिए, हमारी वृद्धि करने के लिए और जो हमारी बॉडी होती है उसको रिपेयर करने के लिए। Energy is also needed for normal body function like breathing of heart, breathing and various other activities like walking, reading, swimming and playing. जो एनर्जी होती है उसकी आवश्यकता नॉर्मल बॉडी फंक्शन होते हैं, बॉडी के जो नॉर्मली फंक्शन होते हैं जैसे कि breathing, beating of heart, heart का बीट करना, ब्रीथिंग करना, हमें सांस लेना, और बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं जैसे कि वॉक करना, रीड करना, स्विम करना, प्ले करना, इन सब के लिए हमें एनर्जी की आवश्यकता होती है। Food also protect us from disease and keeps us healthy. जो फूड होता है वह हमें क्या करता है, जो डिसीजेस होते हैं उनसे प्रोटेक्ट करके रखता है और हमें हेल्दी रखता है, स्वस्थ रखता है। इसमें हमारा जो फर्स्ट टॉपिक होगा, important topic, nutrients of food. Food में कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स होते हैं या पोषक तत्व होते हैं। Food contain special substances called nutrients. जो फूड रहता है, भोजन होता है, वह स्पेशल सब्सटेंसेस कंटेन करता है जिनको हम न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। These nutrients help us to grow, stay fit and remains healthy. और ये न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो हमें हेल्प करते हैं किस लिए, ग्रो करने के लिए, फिट रहने के लिए और हेल्दी रहने के लिए। These are five main nutrients. Mainly five types के पोषक तत्व होते हैं या न्यूट्रिएंट्स होते हैं, carbohydrate, protein, fats, vitamin and minerals. We need to eat the right amount of each nutrients to stay healthy. और हमें हेल्दी रहने के लिए, स्वस्थ रहने के लिए इन न्यूट्रिएंट्स को राइट अमाउंट में या फिर सही मात्रा में लेने की आवश्यकता होती है। इसमें हमारा फर्स्ट न्यूट्रिएंट्स है carbohydrate. To carry out various activity, बहुत सारी एक्टिविटीज़ को करने के लिए our body uses a large amount of energy. हमारी बॉडी को बहुत अत्यधिक मात्रा में एनर्जी का आवश्यकता होती है। We get this energy by eating food rich in carbohydrate. और यह एनर्जी हमें कहाँ कहाँ से मिलती है, जो हम कार्बोहाइड्रेट से रिच फूड खाते हैं उससे मिलती है। Carbohydrates are sugar and starches. Carbohydrate में क्या होता है? शुगर रहती है और स्टार्च रहता है। They give us an energy to work and play. वह हमें हेल्प करता है किसके लिए? वर्क करने के लिए और प्ले करने के लिए। Therefore they are also called energy given food. इसलिए हम इनको क्या कहते हैं? एनर्जी गिवन फूड भी कहते हैं। होल ग्रेन ब्रेड, जो पूरी ग्रेन ब्रेड हो गया, राइस हो गया, बॉइल्ड पटेटो हो गए, वीट हो गया, कॉर्न हो गया, फ्रूट्स हो गया like bananas and mangoes are rich in carbohydrate. ये सारे कहाँ हैं? रिच कार्बोहाइड्रेट में, जैसे कि bread, rice, potato, wheat, corn, wheat, mango, bananas, ये सारे किसमें हैं? कार्बोहाइड्रेट से रिच फूड हैं। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा प्रोटीन्स। प्रोटीन्स क्या होते हैं? Proteins help the body to grow. Proteins हमें किस लिए हेल्प करते हैं? बॉडी को ग्रो करने के लिए। It also help to build and repair cells. ये सहायता करते हैं किसके लिए? बिल्ड करने के लिए और रिपेयर करने के लिए सेल्स की। Therefore proteins are called body building food. इसलिए प्रोटीन्स को हम बॉडी बिल्डिंग फूड भी कहते हैं। मीट हो गया, फ्ले फिश हो गई, पोल्ट्री हो गया, मिल्क हो गया, चीज़ हो गया, etcetera are rich in protein. ये सारे किसमें रिच हैं? प्रोटीन में। Beans, pulses, peas and nuts also good sources of protein. ये सारे गुड सोर्सेज हैं किसके? प्रोटीन के। Meat, fish, egg, cheese, pea हो गया, ये सारे किससे रिच हैं? प्रोटीन से रिच फूड हैं। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है हमारा फैट। फैट क्या होता है? Fats are also energy given food. Fat भी क्या होता है? एक एनर्जी गिवन फूड होता है। They contain twice the amount of energy at present in carbohydrate. और यह twice amount of energy present करता है, जितनी कार्बोहाइड्रेट में रहती है एनर्जी उससे दुगनी एनर्जी हमें देता है। Extra fat get deposit under the skin for later use. और जो एक्स्ट्रा फैट होता है वह हमारी स्किन में डिपॉजिट हो जाता है, जो हमें आगे चल के यूज़ करने में हेल्प करता है। We should eat the right amount of fat because too much of fat is bad for our health. हमें राइट अमाउंट में फैट खाना चाहिए, क्योंकि जिससे अगर हमारे शरीर में टू मच फैट हो जाएगा जो हमारी हेल्थ हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। बटर, ऑयल, घी, cheese, whole milk, meat and nuts are rich sources of fat. Butter हो गया, ऑयल हो गया, घी, cheese, whole milk, meat, nuts are rich in sources of food. या फैट में रिच फूड है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा विटामिन्स एंड मिनरल्स। ये क्या होते हैं? Through vitamins and minerals are needed in small quantity. जो विटामिन्स और मिनरल्स होती हैं हमें उनकी थोड़ी सी मात्रा की आवश्यकता होती है। They are very essential for the body. यह बॉडी के लिए बहुत ही आवश्यक होती हैं। They help us fight and protect our self from diseases. ये हमें हेल्प करती हैं फाइट करने के लिए और प्रोटेक्ट रखने के लिए रोगों से या डिसीजेज से। Therefore they are also called protective food. इसलिए हम इनको प्रोटेक्टिव फूड भी कहते हैं। Vitamin and minerals are found in fresh fruits and vegetables. जो विटामिन और मिनरल्स होते हैं पर कहाँ पाए जाते हैं? फ्रेश फूड और वेजिटेबल्स में होते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट है vitamin can be classified as fat soluble vitamin and water soluble vitamin. जो विटामिन है हमको दो टाइप से डिवाइड कर सकते हैं, एक फैट सॉल्यूबल यानी कि जो फैट में सॉल्यूबल हो जाते हैं, जैसे कि vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। और वाटर सॉल्यूबल विटामिन होते हैं जैसे कि vitamin B and C. Vitamin C keeps the gums healthy and help the body absorb iron. जो विटामिन सी होता है वो जो गम्स होते हैं उसको हेल्दी रखता है और हमारी बॉडी को आयरन को एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। Vitamin D works with calcium and phosphorus to make strong bones and teeth. और जो विटामिन डी होता है वो कैल्शियम और फॉस्फोरस को बिल्ड करने में हेल्प करता है, जिससे हमारी जो बोन्स और टीथ होती हैं वह स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। Mineral serves a variety of purpose. जो मिनरल्स होते हैं वह एक वैरायटी सर्व करते हैं पर्पस की। For example calcium build bones and teeth and helps to clot blood. जो कैल्शियम होता है वह हमारी बोन्स और टीथ को बिल्ड करने में हेल्प करता है और क्लोट क्लोटिंग ऑफ ब्लड के लिए भी हेल्प होता है। Iron is needed to build red blood cells which carry oxygen from the lungs to other body cells. जो आयरन होता है वह किस लिए आवश्यक होता है? जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं उनको बनाने के लिए और ऑक्सीजन को कैरी करने के लिए लंग से बॉडी के अदर बॉडी सेल्स में। Other minerals important for the human bodies include iodine, magnesium, sodium, potassium and zinc. कुछ दूसरे भी मिनरल्स होते हैं वो भी इंपॉर्टेंट होते हैं हमारी ह्यूमन बॉडी के लिए, जैसे कि आयोडीन हो गया, मैग्नीशियम हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया और जिंक हो गया। इस तरीके से जो हमारे जो पांचों न्यूट्रिएंट्स हैं उनके बारे में हमने देख लिया है। Thank you.